Bitcoin के बारे में सीखना चाहते हो, Cryptocurrency के बारे में सीखना चाहते हो, Cryptocurrency काम कैसे करती है, Bitcoin होते क्या है, कैसे काम करते है, कैसे पैसा कमाया जा सकता है इन सबसे, इन सारी ही चीज़ों पर दोस्तों हम बात करेंगे, साथी साथ एक और Exciting चीज़ आप लोगों को बताँँ, कि 100% आपको यहाँ पे बिना कुछ पैसे आपसे लिए आपको सीखने के यहाँ पे पैसे मिलेंगे जिनको आप बिड्रॉल भी कर सकते हूँ तो कैसे यह पूरा प्रोसेस रहने वाला है बिटकोइन क्रिप्टो करनसी टुटोरियल का यह सारी चीजे हम आपको इस वीडियो में करेंगे ज्यादा जानना चाहते है तो लास्त तक इस वीडियो को देखें अपको आप सो मैं प्रवीन आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूं सीधे मुद्धे पर आता है दोस्तों क्रिप्टो करनसी की बात करेंड़ तो क्रिप्टो करनसी को आप डिजिटल करनसी है व यहां पर बिटकोईन है बिटकोईन के अलावा भी कई सारे क्रिप्टो करनसी है जैसे कि लाइट कोई हो गया आपका इसके अलावा यूएज डीटी हो गया इसके अलावा एथेरियम हो गया इसके अलावा भी और भी बहुत सारी आप लोगों को यहां पर आप क्या सकते कि crypto currencies मिल जाएंगी जिनके अपने एक value रहती है जिनका अपने एक you know marketplace रहता है तो ऐसे में दोस्तों जो सबसे popular है वो bitcoin ही है 2009 में जो है यह announce हुआ था, introduce हुआ था जब एक bitcoin की value एक dollar से भी कम की थी और आज की date में 2020 आते आते था क्योंकि बहुत सारे लोग इसमें interested हुए ऐसे में जो है एक bitcoin की value आज की rate में करीबन 7 lakh रुपे की है तो आपको यहां पर पूरा का पूरा bitcoin buy करने की जरूरत नहीं होती है, आप अपने हिसाब से यहां पर bitcoin buy कर सकते हो, अगर आप चाहो तो आप 1000 रुपे का भी bitcoin buy कर सकते हो 10,000 का भी कर सकते हो, इतनी भी आपकी यहां पर capacity है उतना आप यहां पर कर सकते हो, bitcoin की legality की बात करूँ तो Japan में completely legal है, USA में legal है, France में legal है Malta में legal है, Singapore, Thailand, Russia, Germany इन सब में legal है, इंडिया की बात करूँ तो इंडिया में भी दोस्तों 4 March 2020 को Supreme Court ने जो band पहले आप कह सकते हैं कि partial band जो था इंडिया में, उसको हटा दिया है अभी आज की date में बात करें, तो इंडिया में भी completely legal है, cryptocurrency, right आप यहां पर इंटरनेट पर सर्च करना, 4 March 2020 bitcoin supreme court order या ऐसा, अगर आप सर्च करेंगी कि अगर आप ट्रेडिंग करते हैं, bitcoin में, crypto currencies में तो ट्रेडिंग के अपने risk involved रहते हैं, तो वह आप अपने हिसाब से चेक कर ले कि आप कितना risk उठा सकते हैं, उस हिसाब से आप ट्रेडिंग करें, तो ट्रेडिंग तो एक है बहुत दूर की बात होगी, पहले तो आपको यह सीखना पड़ेगा कि चीज़े काम कैसे करती है, और आज हम आपको बताने वाले कि सीखना कैसे है, क्योंकि एक website जिसका नाम है OKEX, दोस्तों यह website आप लोगों को मौका दे रही है, चीजों को सीखने का, इस website में आप सभी चीज़े कर सकते हैं, buy, sell, cryptocurrencies, चाहिए bitcoin हो, चाहिए light coin हो, और भी कोई सी कोई यहाँ पे cryptocurrency हो, उसको buy, sell तो आप करी सकते हैं, इस website में, साथ ही साथ आपको यह सीखने का मौका दे रही है, दोस्तों आप इस website से learn कर सकते हैं, लर्न कर सकते हैं, ट्रेडिंग के बारे में, लर्न कर सकते हैं कि किस तरी की से चीजों को सीखना है, सारी चीज़े आपको learn करा रही है, और साथ ही साथ अगर आप learn करते हैं, यानि कि इनकी website पर जाके task पूरे करते हैं, तो आपको यह free में BTC भी बांट रही है, तो कैसे पूरा process होता है, इसकी जानने के लिए चलते हैं मेरे computer screen पे, तो दोस्तों आचोगे computer screen पे, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे आप लोगों को OKEX की website पे open करना है, बाइदवे, इस website का link भी आपको नीचे description box में मिल जाएगा, जहांसे आप directly जाके account बना इसको यहाँ पे पा सकते हैं, इस तरके से सारे चीज़े होती है, वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ, by the way सबसे पहरे आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि OKEX जो है, आप कह सकते हैं कि दुनिया की one of the top cryptocurrency exchange में से आती है, इनका Wikipedia का page भी है, जैसे कि आप लोग जाके देख सकते हैं, इसका billing manager description box में डाल दूँगा, एक cryptocurrency company है, जो safe है, secure है, और मतलब आपको यह attention लेनी की जुरूद नहीं है, कि आप अपना data डालेंगे, या कोई फर्जी company तो नहीं है, क्योंकि मुझे पता है कि इस space में, crypto की space में बहुत सारी ऐसी companies होती है, जो fraud होती है, तो learning का पार्ट एक बहुत important है, जो यह website आप लोगों को provide करा रही है, जहां पर आप लोगोंने account बनाई लेना है, account बनाने के लिए, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि नीचे description box में link मिल जाएगा, जाइए उसके बाद दोस्तो sign up पे click करना है, sign up पे click करने के बाद आप इपना email ID, password डालना है, अगर आपके बास email ID नहीं है, तो वो number भी डाल सकते है, तो वो चीज़ आप यहाँ पर जाके चेक कर लीजे, मैंने यहाँ पर अपना account बनाया है दोस्तों, तो मैं login कर लेता हूँ, उसके बाद आप लोगों से मुलाकात करता हूँ, तो आप देख स जाला option आजाएगा, verification option आने के बाद दोस्तों, यहाँ पर आप लोगों को कम से कम level 2 का जो verification है, वो तो complete कर ही लेना है, आप देख सकते हैं, हम यहाँ पर जो है verification पास कर चुके हैं, तो उसके लिए दोस्तों कैसे होती है, चीज़े वो मैं आप लोगों को बता देते हूँ, लेवल 1 की भी verification करने के लिए दोस्तों, आप लोगों को अपना KYC verification, यहनि कि आपको अपना कोई document वगरा जो है यहाँ पर उसका number वगरा डालना पड़ेगा, जैसे मैंने आप अपना driving license का number डाला हुआ है, उसको डालने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं, मेरा यहाँ उसके बाद टेक photo लेके अपना जो भी आप यहाँ पर document अपलोड करना चाहते है, जिसका भी आपने पहले number दिया है, उसको लेके ready रही है, इस तरीके से camera on हो जाएगा, आप अपने mobile से कर रहे हैं, फिर laptop से कर रहे हैं, उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर अपना driving license दि जो है अपने driving license का, उसको अपनी साथ जो है photo click करवाई थी, उसके बाद दोस्तों आपको अपना जो है face यहाँ पर, मतलब आपको अपनी photo लेनी पड़ी की level 2 के लिए, तो यह इस तरीके से आप देख सकते हैं, मैं भी यहाँ करवा रहा हूँ आप लोगों के सामने, मतलब यह मैंने record कर लिया था, जब मैंने process किया था, तो इस तरीके से level 2 का verification होता है, तो देखा दोस्तों आप लोगों ने इस तरीके से आप इस चीज़े काम करती है, अपना verification complete कर लेना दोस्तों, उसके बाद दोस्तों आप एक बार मैं आप लोगों को basic overview देता हूँ website का, उसके इसके लवा, buy and sell कर सकते है, उपर buy and sell का option है, उस पर I M, तो आप देख सकते हैं, तो आपको bitcoin बाई करना है, USDT बाई करना है, या फिर और कोई cryptocurrency बाई करनी है, तो आप जाके कर सकते है, तो आप लोगों के जो amount है, वह आप लोगों को दिखा देगा, तो आप देख सकते है, यह मेरा amount दिखा रहा है, 0.05 BTC है, मेरे पास अभी मेरे account में, तो इसका मतलब करीमें 35,000 रुपे हो गए, अभी जो सबसे important चीज जिस पे आप लोगों को मुझे ध्याना करशित करना है, आप लोगों का वो यह है कि यहाँ पे किस तरह किसे free Bitcoin यहाँ पे कमाया जाए, तो वो कैसे है, तो यहाँ पे आप उपर यहाँ पे आपको एक academy का option मिल जाएगा, academy के option में जाके दोस्तों आप यहाँ पे जो है, you know, जो सारी चीजे हैं समझ सकते हो, tutorials वगर आप लोगों को काफी सारे वीडियो वगर दिये वे हैं, जिनसे आपको सारी चीजों के बार में प आपको daily missions मिलते हैं, उन missions को अगर आप complete करते हो, तो यहाँ पे आप लोगों को bitcoin मिलता है, मतलब जो mission कैसे होते हैं, यह learning mission होते हैं, जैसे आप देख सकते हैं, मेरे 5 missions जो है अभी available दिखा रहा है, इनको अगर मैं यहाँ पे complete करता हो, तो मुझे यहाँ पे bitcoin मिल जाते हैं, अब mission क्या होते हैं, जैसे how to make cryptocurrency deposit and withdrawal, जैसे कई सारे लोगों को यह नहीं पता होता है कि cryptocurrency में withdraw कैसे करना है, deposit कैसे करना है, तो उनके लिए एक tutorial बनाया है, जाके पढ़ लो, उसके बाद आपको यहाँ पे satoshi मिलता है, देखें, यहाँ पे दिखावा है 80 satoshi आपको मिल तो 80 satoshi मिल जाता है, यहाँ पे मैंने एक task पूरा किया था, दोस्तो उसके लिए मेरे को यहाँ पे 80 satoshi मिल गया है, दोस्तो अगर मैं चाहँ तो इसको withdraw भी कर सकता हूँ, withdraw का option यहाँ पे आप लोगों को देख जाएगा, अब आप लोग सारे लोग सोच रहोंगे कि satoshi क्या तो उस तरी किसा आप देख सकते हैं कि Bitcoin की सबसे smallest unit आप इसको कह सकते है, तो यहाँ पे इसका INR में conversion क्या होता है, वो मैं आप लोगों को बता रहे तो, तो अगर आपके बस 1000 satoshi होते तो उसका करीबन 7 या 8 रुपे कुछ आपको मिलेगा, बट यहाँ पे मैं रुपे को मत देखो, यहाँ पे चीजों को देखो, जो learning मिल रही है, वो ज्यादा important है, जितने भी पैसे मिल रहे हैं, वो तो एक advantage यह, तो यहाँ पे daily task आपको मिलता है, daily task में जितना आप यहाँ पे पैसा satoshi earned करोगे, उसको अगर आप यहाँ बैंक में transfer करना चाहो तो withdraw के option पे जाके वो भी आप कर सकते हो, साथ ही साथ अगर आप अपने friend को invite करते हो इस platform पे चीज़े सीखने के लिए भी, तो यहाँ पे आप लोगों को यहाँ पे जो है कुछ पैसा वगरा मिल जाता है, ठीक है जी, तो यह यहाँ पे हमारा मकसद था आप लोगों को learning के बारे में बताना, एक बार आप जाप यहाँ पे learn कर लोगे, उसके बाद buy and sell भी कर सकते हो, उसके बाद यहाँ पे crypto trading भी कर सकते हो, सारी चीज़े possible है, बड़ सबसे पहले यहाँ पे जो चीज़े समझने वाली है, वो यह है कि यहाँ पे आपको learning करना पड़ेगा, चीजों को सीखना पड़ अगर आप सीखोगे, तो अपने लिए सीखोगे, ठीक है जी, मेरे को नहीं कमा के दोगे, अगर आपको एक बार चीज़े आ जाती है, तो उसके बाद buy and sell करके काफी चीज़े कमा सकते हो, तो यह तो आप लोगों को motivate करने के लिए शुरुआत है, तो मैं जरूर इसमें account बनाए, चीज़ों को सीखे और यहाँ पर learn करना शुरू कर दे, क्योंकि बहुत जरूरी है, बहुत आज की समय में अगर यहाँ पर पैसे कमाने हैं, तो learning बहुत ज़्यादा जरूरी है, तो इसी के साथ दोस्तों इस वीडियो को यहीं कतम करते हैं, उमीद करता चीज़े clear होई होगी, मैं आप लोगों से जल्दी अगले वीडियो में मुलाकात करता हूँ, तब तक के लिए, जय हिंद, जय भारत!